नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Bihar Top में। मेरा नाम उदीप तारन है। देखिए, इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी खबर आपसे हम साझा करने जा रहे हैं। वैशाली लोकसभा सीट, जहां पर कल chirag paswan ने एक बड़ी जनसभा को संबोधित किया। मुजफ्फरपुर का साहिबगंज, जो वैशाली लोकसभा सीट के अंतर्गत पड़ता है, वहां पर chirag paswan ने यह स्पष्ट मैसेज दे दिया कि इस बार वैशाली से जो लोजपा रामविलास का प्रत्याशी होगा वो एक नया चेहरा होगा जो जनता की उम्मीदों पर खड़ा उतरेगा। अब इसे लेकर वहां के जो मौजूदा सांसद हैं Vina Devi, जी हां, Vina Devi बेचैनी में है। आज दिल्ली में Vina Devi chirag paswan से मुलाकात करने भी पहुंची, लेकिन महज आठ मिनट की मुलाकात हुई और चिराग ने उन्हें रफा दफा कर दिया है। इसका स्पष्ट मतलब है कि Vina Devi जो पारस गुट में थी, वहां से टूटकर chirag paswan से हाथ मिलाई थी इस उम्मीद में कि वैशाली लोकसभा सीट से उन्हें प्रत्याशी बनाया जाएगा। चूंकि बिहार में एक लहर है chirag paswan का, ये देखते हुए Vina Devi लंबे समय से इस कोशिश में रही कि chirag paswan गुट में अगर वो शामिल होती हैं और लोजपा रामविलास का सिंबल पर चुनाव लड़ती हैं तो वैशाली सीट फिर से वो निकाल ले जाएंगी। लेकिन कल जिस तरीके का बयान chirag paswan ने दिया उसके बाद हड़कंप मच गया पूरा वैशाली लोकसभा में कि आखिर नया चेहरा होगा कौन वैशाली से। अब देखिए, इसे लेकर जो बड़ी खबर जो, जो साझा आपसे हम करने जा रहे हैं, Vina Devi और उनके पति जो हैं वे सीधा लालू प्रसाद यादव से संपर्क साध रहे हैं। राजद खेमे में वे शामिल होना चाह रहे हैं। अब अंतिम समय चल रहा है सीट बंटवारे को लेकर, चाहे एनडीए हो या महागठबंधन, प्रत्याशियों के नाम की जो सूची है उसको भी तैयार करने का अब अंतिम चरण है दोनों गुटों में, महागठबंधन हो या फिर नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी एनडीए गठबंधन में। और इस कड़ी में Vina Devi नहीं चाहती हैं कि वो इस बार लोजपा से चुनाव, चूंकि उनको पता है कि चुनाव लड़ेंगी नहीं, तो वो नहीं चाह रही हैं कि, कि, कि कोई भी सिंबल उन्हें ना मिले। इस प्रयास में Vina Devi लगी हुई हैं कि अगर चिराग नहीं तैयार होते हैं तो चिराग के खिलाफ जाकर, एनडीए के खिलाफ जाकर, बीजेपी के खिलाफ जाकर महागठबंधन यानी राष्ट्रीय जनता दल से वो सिंबल ले सके। आपको बताएं कि दो हज़ार इक्कीस में जब chirag paswan की पार्टी टूटी थी तो उस वक्त पांच सांसद जो है वो राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी में चले गए थे। जिस पार्टी का गठन पशुपति कुमार पारस ने किया था, उसमें समस्तीपुर से prince paswan, हाजीपुर से पशुपति कुमार पारस, खगड़िया से महबूब अली कैसर, नवादा से चंदन सिंह और वैशाली से Vina Devi शामिल थी। लेकिन पिछले एक साल से जिस तरीके से गतिविधियां बदली, चिराग का एक अपना माहौल बना बिहार में, चिराग की लोकप्रियता बढ़ी, चिराग के मतदाता बढ़े, उसके बाद Vina Devi ने कई दफा चिराग से मुलाकात की और फिर वो chirag paswan की पार्टी में शामिल भी हो गई। आपको याद होगा सोलह जनवरी को जो हाजीपुर में बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट महाअभियान शुरू किया गया था chirag paswan से, उस मंच पर भी Vina Devi दिखी थी। कई बार Vina Devi दिखी है chirag paswan के साथ, लेकिन chirag paswan ने कल वैशाली में जिस तरीके का बयान दिया है उससे हड़कंप मचा। और अब जो खबरें आ रही हैं, चिराग ने आज उनसे महज आठ मिनट आठ मिनट की एक औपचारिक मुलाकात की है और उसके बाद सीधा Vina Devi जो है वो लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी प्रसाद यादव से संपर्क साधने में लगी हैं। तो आज की रात बेहद भारी है। कल हो सकता है कि एनडीए खेमे से टिकट की टिकट का ऐलान कर दिया जाए, सीट बंटवारे का ऐलान कर दिया जाए। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।